जी हाँ दोस्तों नमस्कार मैं मेटमोसिस में नागेंदर आप सभी का स्वागत करता हूँ और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ क्योंकि जो नया इल्टी आया है उसकी वज़े से सब लोग पहने के स्ट्राइक करने तो आप बिलकुछ चिंता न करें हमारे वाँ लगा जो हम आज मैं बताने जा रहा हूँ कि हम लोग साइन्स का भी बैच शुरू कर रहे हैं मैं जूलोजी बाटनी और केमिस्ट्री यह हम पोटा के टीचर हमारे महां लेंगे और ऑनलाइन यह होगा बैच यह आफ लाइन ही होगा और बहुत शानदार वो टीचर हैं तो आपक जो आपको लिंक शेर कर रहा हूँ वो पेडागोजी से रिलेटेड है तो पेडागोजी से रिलेटेड जो है आज मैं लूंगा आपके सामने और उसके अलावा जीएस और जो रीजनिंग है उससे रिलेटेड डेमो भी कल शेडियूल है तो कल आपके पास दो डेमो है एक स नीचे दिया जाएगा इस वीडियो के और कल जहां कलास होगी बायो की वो भी दिया जाएगा नीचे कैमिस्ट्री और जो जो इसका लिंक होगा आपके जीयस और इसका पुरा रीजनिंग वगरे का उसका लिंक आपके बास कली आएगा तो फिलाल आप यहाँ पर मैं उस पूरे GS और reasoning के लिए और biology के लिए नीचे एक WhatsApp ग्रूप भी दे रहा हूँ उससे भी आप फटा फट जुड़ जाएं और science के WhatsApp ग्रूप से भी जुड़ जाएं और मैं आपको यह बता रहा हूँ कि यहाँ पर खासकर कि process कैसे है देखिए आपको जातर लोग के लिए जो problem आ रही है वो यह आ रही है कि वो मेरे demo में कैसे आएं तो सबसे पहले आप Google Play Store में जाएए Google Play Store में जाने के बाद आप Teach Mint ट्यूशन एप इसको डाउनलोड कीजिए इसका sign कुछ ऐसा होगा जिसमें blue और green करर होगा और कुछ ऐसे ऐसे lines भी होंगी ठीक है इस sign से आप इसको पहचानेगे टीच्मेंट ट्यूशन एप जब डाउनलोड हो जाए तो डाउनलोड करने के बाद इसको open करिए डाउनलोड करिए फिर open करिए open करने के बाद जो आपके पास user interface आएगा उसमें यहाँ कहीं एक plus का sign होगा ठीक है इस plus के sign में आप मेरा जो link का आया है इस link में एक classroom ID है for example यहाँ मैं उसको 059278 ऐसे कुछ कह देता हूँ यह ID को plus के बाद जैसी plus दवाएंगे तो एक यह खुल के आएगा window इसमें आप यह डालिए इसमें डालते ही आपके पास एक classroom दिखने लगेगा और उस classroom में एक message आएगा कि approval pending approval pending जैसे ही आए तो समझ लेजी आपका काम हो गया है इसके बाद मैं वहां class से आपको approve कर दूँगा और जितने भी approval मैं देता हूँ मालिया class पांच पैतालिस पे तो approval मैं साड़े पांच तक देता हूँ साड़े पांच के बाद मुझे call न करें या पांच चालिस तक मान लेता है तब तक approval देता हूँ उसके बाद नहीं क्योंकि उसके बाद फिर आप recording देख सकते हैं फिर मैं उसके बाद approval दूँगा क्योंकि बीच में disturb होता है तो आप WhatsApp ग्रूप से भी जुड़ जाएं और फटा-फट इन ये टीच्मेंट में भी register करा लें तो मैं आपको अब इसके बाद ये बता देता हूँ कि कौन-कौन सी classes का demo कब है और हम बैच कब स्टार्ट कर रहे हैं तो चलिए इस बारे में बात करते हैं तो अगर demo की बात करें आज आज यानि की 17 तारिक को जो यह pedagogy का demo है जो 5.45 पी-म पे है जिसका link इसके नीचे आएगा इस वीडियो के नीचे और इसी का WhatsApp ग्रूप भी आएगा डॉक्टर नागेंटर और इसी में मैं जो है हमारी जो net JRF एजूकेशन में राधा मैं हम को भी लाने की कोशिश करूँगा कि राधा मैं हम भी कुछ segment आपके सामने कली वाले English के जो बैच है उसमें एक होगा साड़े छे से सुरी 645 भी नहीं रहन दीजिए और आज ही सत्र कोई एक English का और डेमो होगा जो मैं लूँगा वो होगा grammar grammar पे एक डेमो होगा क्योंके आपको पता है grammar बहुत बड़ा difference बनाने वाला है 18 तारिक को यह जो डेमो है वो बहुत important है note कीजेगा evening में यह time में आपको जब group बन जाएगा तो group में दूँगा तो group के लिए आप इसके नीचे link में lt science group में आप अपने को जोल दीजेगा whatsapp group में और teachment के app में register भी करा लीजेगा यहाँ पर share करूँगा यह evening होगा time में group में भेजूँगा group से जड़ू जुड़ जाए science वाले geology, botany, chemistry तीनों का जो quota के teacher हैं वो लेंगे और यह होगा 18 को evening को science का bio plus chemistry और 18 को ही हमारा एक और होगा जिसमें होगा gk and या gs उत्राखंड and reasoning gs उत्राखंड and reasoning इसका teachment का group और link whatsapp का group वो भी मैं नीचे दे रहा हूँ इसमें आप फटा-फट register करा लें इसका time भी आपको बता दिये जाएगा इन दोनों के time आपको group में बता जाएगे इन दोनों के time मैं बता चुका हूँ कि 17 को English का जो grammar होगा आज वो 7 बज़े से होगा 7 पीम ठीक है तो आज साम को मेरे दो जो है एक पूरी तरीके से कहलो demo है अब सबसे बड़ा सवाल कि लोग कह रहे है सर बैच कब से शुरू होगा तो बैच शुरू हो जाएगा आपका 19 तारीक से 19 से आपका पेड़ागोजी का बैच और फर्स पेपर का और जो उन 20 से आपका English का ये आपका जो बैच की स्टार्टिंग की डिटेल है और साइन्स का भी हम और जो भी हो गई है साइन्स का भी हम क्या करेंगे पूरा 20 से शुरू करेंगे तो ये तो हो गया बैच की अब आगे ये डिटेल बता देता हूँ कि जो हम ये शुरू करेंगे उसमें कैसे क्लासेज रहेंगे तो जो हमारा प्लैन ओप एक्षन है हम मात्र 50 दिन ले रहें 50 डेज इन 50 डेज में फर्स्ट पेपर के लिए जो लोग फर्स्ट पेपर लेंगे वो लोग अलग से सेपरेटली फर्स्ट पेपर भी ले सकते हैं जो अलग सबजेक्स के हैं वो यहां फर्स्ट पेपर की कर सकते हैं और जो लोग इंगलिश वाले हैं वो first paper और English का पूरा package भी ले सकते है केवल first paper भी ले सकते है और किसी को लगता है first भी नहीं चाहिए English भी नहीं चाहिए grammar चाहिए तो grammar भी ले सकते है तो तीनों चीज़े आपको मिल सकती है अब 50 days first paper में क्या कराएंगे 50 days में first paper में रोज 3 classes होंगी 1, 2, 3 class ठीक है दो pedagogy की होंगी और एक GS and reasoning की और इन दोनों classes का time भी आप यह समझ लिजिए जो GS reasoning है क्योंकि यह दोनों चीज़ होंगी तो बड़ी होगी class और यह जो है आपकी देड़ देड़ घंटा मानके चलिए minimum और जो English की class होगी जो English plus pedagogy लेंगे यानि second और first paper दोनों इनकी रोज की चार class होंगी तो चार class multiplied by 50 200 और तीन class multiplied by 50 150 classes 150 lectures तो 150 lecture and 200 lecture का हमारा aim है और हर के साथ हमारे होंगे PDF notes downloadable downloadable क्या कहें हम आपको whatsapp पही share करेंगे और test होंगे रोज के test और PDF notes में कोई कोता ही नहीं बरती जाएगी क्योंकि हमने अपने team को उसमें लगा दिया है और वो notes और PDF रोज के रोज आएंगे test रोज होंगे चाहे 10, 20, 25 question हो और सबसे बड़ा test पूरे हफ़ते का फिर Saturday को होंगे 2-3 लेकिन रोज के test बहुत जरूरी है जो आपने पढ़ा है उसे नापने कले तो ये हमारा पूरा plan of action है आप इससे जुड़िया और 19 को हम जो है आपको fee structure वगरे सब बता देंगे sorry 18 के बाद और 18 की last meeting में मैं होंगा sorry 19 की सुबह मैं आपको ये सारा inform करूंगा और 19 को आप submission करें fees का और उसी दिन से आपके batch शुरू हो जाएंगे so मिलते हैं और अभी भी कोई confusion रह गया हूँ तो आप मुझे call करके पूश सकते हैं तो आज मिलते हैं शाम को दो डेमो में thank you have a nice day